Hello friends, myself Dr. Sham Sunder Goyal. मैं प्रैक्टिसिंग रेडियोलॉजिस्ट हैं doctor Goyal super scan Muktsar Punjab ਤੋਂ। For the sake of convenience of others I will speak in Hindi also. हमें आजकल PCPNDT Act के uh, कारण यूजुअली हम रेडियोलॉजिस्ट को काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है और बहुत सी कारणों में हमारा एक्ट को ना जानना भी एक बहुत इम्पोर्टेंट मुद्दा है। और similar situation is with appropriate authorities and department. उनको भी एक्ट के बारे में कुछ ज़्यादा पता नहीं होता, जैसे ही उनको क्लरिकल स्टाफ या दूसरा स्टाफ, सपोर्टिंग स्टाफ बताता है, वैसे वो एक्ट करते हैं। वैसे उनकी मंशा नहीं होती कि रेडियोलॉजिस्ट को तंग किया जाए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम बात करेंगे अप्रोप्रिएट अथॉरिटी की। अब तो ये क्लियरली एस्टेब्लिश्ड है in specially in Punjab and Haryana कि अप्रोप्रिएट अथॉरिटी ये एक मल्टी मेंबर बॉडी है, सिंगल पर्सन की नहीं है और ना ही इसमें कोई चेयरमैन है। यूजुअली हम पंजाब के, मैं पंजाब की बात करूँगा, पंजाब वाले ऑफिशियल कम्युनिकेशन में मैं देखता हूँ चेयरमैन अप्रोप्रिएट अथॉरिटी लिखा होता है। So that is not the case. और इसमें तीन मेंबर होते हैं और एक तो मोस्टली जो पंजाब में है वो सिविल सर्जन होता है, एक होता है वुमेन ऑर्गेनाइजेशन का और एक लीगल एक्सपर्ट होता है, या यूजुअली डीए या उसका सबॉर्डिनेट स्टाफ एडीए वगैरह होते हैं। सो, तीन लोगों को मिला के अप्रोप्रिएट अथॉरिटी बनती है। सो, जब अप्रोप्रिएट अथॉरिटी तीन लोगों को मिला के बनती है तो कोई भी ऑर्डर है, कोई भी सर्च एंड सीज़र है, वो तीन लोगों की सहमति से ही होगा। जैसे मैंने देखने में आया है कुछ लुटेरे जैसे राजस्थान से, हरियाणा से हमारी स्टेट में एंटर कर जाते हैं और अननेसेसरी आके हमारे प्रीमिसेस में ट्रेसपास करते हैं, लूटिंग करते हैं। उनके अपने अपने ही गवाह, अपने ही डिकॉय पेशेंट सीखे सिखाए होते हैं, उनको मॉनेटरी बेनिफिट मिलता है अपनी स्टेट से और हमें आके यहाँ बदनाम करते हैं। हमारा कैश बॉक्स है वो लूट के ले जाते हैं, हमें हरास करते हैं और जाके फाइल कर देते हैं केस राजस्थान या हरियाणा में, या यहाँ की अप्रोप्रिएट अथॉरिटी को बाद में बुला के उनको कहते हैं इनके ऊपर केस दर्ज करो, या पुलिस को बुला लेते हैं। सो इन that case हमें डरना नहीं चाहिए। नंबर वन, हमें उनसे उनकी अथॉरिटी पूछनी चाहिए, अप्रोप्रिएट ऑर्डर होना चाहिए उनके पास भी। अगर वो किसी को बुलाते भी हैं सिविल सर्जन दफ्तर से, चाहे वो सिविल सर्जन ही आया हो, तो अगर वो आपकी मशीन सील करते हैं या आपको ऊपर कोई केस वगैरह चलाते हैं तो उसको चैलेंज करना चाहिए क्रिमिनल कोर्ट में। आपको इनके बाई नेम इनकी प्रोटेक्शन नहीं है इसमें, ये they can not claim protection under the act कि हम तो गुड फेथ में काम कर रहे थे। गुड फेथ में काम करते हो भैया, अपनी अप्रोप्रिएट अथॉरिटी बनाओ, उसमें से ऑर्डर निकालो, फिर हमारी मशीन सील करो। ऐसे ड्रॉप ऑफ the hat पे आप मशीन नहीं सील कर सकते, ना ही हमारी रोजी रोटी बंद कर सकते हैं। नंबर दो, हमें इस पॉइंट पे सभी रेडियोलॉजिस्ट को ध्यान देना चाहिए कि हमें एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन लगानी चाहिए कि एक्ट को पालन करना सिर्फ रेडियोलॉजिस्ट की जिम्मेवारी नहीं है। प्राइम अक्यूज़ तो वो है जो घर पे बैठ के कॉन्स्पिरेसी हैच करता है कि लड़की को जन्म होने ही नहीं देना, फिर वो बंदा ढूंढता है और अनफॉर्चुनेटली कुछ हमारे में, में भी कोई ब्लैक शीप्स हैं जो ये काम कर लेते हैं, तो वो तो एक टूल है। तो प्राइम अक्यूज़ तो उस फैमिली को बनाया जाना चाहिए। मेरे को तो एक भी एक भी प्रेसिडेंट पंजाब और हरियाणा में तो नहीं मिला मेरे को कि किसी फैमिली को प्राइम अक्यूज़ बनाया हो और डॉक्टर को साथ में को अक्यूज़ बनाया गया हो। डॉक्टर को प्राइम अक्यूज़ बना देते हैं और उस फैमिली को तो छोड़ ही देते हैं। चलो एक्ट में प्रेग्नेंट लेडी को तो एग्जाम्पशन दी हुई है, बाकी को तो एग्जाम्पशन नहीं दी हुई ना। तो हमें पीआईएल लागू करनी चाहिए। सेकंड है कि सर्च एंड सीजर के लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोटोकॉल्स बनाए हुए हैं, उन्होंने वीडियोग्राफी भी करनी होती है, इंडिपेंडेंट विटनेस लेके आने होते हैं, बहुत सी चीज़ें करनी होती हैं, कोई रिकॉर्ड होना चाहिए, कोई कंप्लेंट होनी चाहिए। कंप्लेंट हो तो उसके 24 घंटे के अंदर अंदर उनको कार्रवाई करनी चाहिए। ये नहीं कि पाँच महीने पुरानी कंप्लेंट है, जैसे राजस्थान वाले की जी आपके खिलाफ तो कंप्लेंट थी, बहुत पुरानी कंप्लेंट थी, छः महीने पुरानी कंप्लेंट थी। अरे भैया आप चौबीस घंटे में आपने कंप्लेंट को करना होता है। तो सेक्शन 28 वन बी के तहत उनको नोटिस दीजिए अप्रोप्रिएट अथॉरिटी को। अगर वो नहीं काम करती तो आप क्रिमिनल कोर्ट में जाके इनके अगेंस्ट बाई नेम जितने बंदे आए हैं उनका नाम डाल के, हमने मैंने डाला हुआ है और हरियाणा में हमारे काउंटर पार्ट है डॉक्टर मुरारी जी, उन्होंने भी डाला हुआ है, नवीन जैन और सारी की सारी टीम के ऊपर हमने केस डाला हुआ है। तो उनकी समनिंग जल्दी होने वाली है। एक्चुअली क्या है कि हमारी कोर्ट कोर्ट्स भी थोड़ा सा सॉफ्ट पार्ट रखती हैं उनके ख़िलाफ़ जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ होते हैं, but ultimately they have to fall in line. अब तो डीजीपी पंजाब को भी घूम रहे हैं, भाग रहे हैं एफआईआर से बचने के लिए, तो कोई बच नहीं सकता है। तो अगर हम अपने आप को तो स्ट्रॉन्ग कर लें तो हमें हम इससे लड़ सकते हैं। हाँ, एक एक्ट की कापी आप अपनी क्राइटेरिया पूरा रखें, लेटेस्ट एक्ट की कापी अपने पास रखें, उसको पढ़ा करें। सी PCPNDT Act, इसको अपने टेबल पे रखें, पढ़ा करें जब मर्जी, अपना पेपर वर्क पूरा हो आपका, आप पहले फॉर्म एफ साइन करें, उसके बाद स्कैन शुरू करें, क्योंकि एकदम से टाइम टीम आ जाती है, वो आके सारा कुछ अपने कब्जे में ले लेती है, आपको साइन ही नहीं करने देती, और फिर कोर्ट में जाके ये बोलती है कि देखो जी हमने तो इनके इनकम्प्लीट फॉर्म्स पकड़ लिए।
तो कोर्ट में अब बताते रहोगे जी इन्होंने सब हमें साइन करने का मौका नहीं दिया, हमारे दस दस पेशेंट हमने कर लिए थे, हमने साइन बाद में करने थे। तो that becomes very difficult to to prove. तो इस वजह से मैं तो ये करता हूँ कि जैसे मैंने फार्म भरा, पहले ही साइन कर दिया, उसके बाद मैं रिज़ल्ट भर देता हूँ। जैसे ही मैं रिपोर्ट तैयार करता हूँ, साथ के साथ अपने मेरे टेबल पे फार्म एफ़ का रजिस्टर रखा होता है, उसी में साथ के साथ ही वो करके फिर नेक्स्ट पेशेंट बुलाता हूँ जब एक कंप्लीट कर लेता हूँ तो। तो आप भी ऐसा कीजिए, आप अपने फॉर्म एफ़ प्रॉपरली भरिए और एक मैं सेल्फ़ डिक्लेरेशन लेता हूँ हर पेशेंट के पेशेंट की तरफ से। सेल्फ़ डिक्लेरेशन वाला फॉर्म मैं आपको इस पर व्हाट्सएप पे भी भेज दूँगा। उसमें मैंने लिखा है कि मैं कोई गलत बयानी नहीं करूँगा, मुझे पता है कि PCPNDT की धाराएँ सख्त हैं। अगर <clears throat> मैंने कोई गलत इन्फॉर्मेशन डॉक्टर को दी, फार्म भरने में कोई गलत इन्फॉर्मेशन दी, तो I should I will be liable. और ये मैं टेस्ट अपनी मर्ज़ी से करा रहा हूँ और इसमें मैं एस एस डी करवाने का कोई मेरा इच्छा नहीं है। तो एक additional protection you can say आपको फील होती है और पेपर कोई भी हो आपके हक में, वो कोर्ट ऑफ लॉ में आपके काम आता है। और जैसे कि सर्च एंड सीज़र में हम देख सकते हैं कि दो इंडिपेंडेंट विटनेसेस का होना ज़रूरी है, चाहे वो राजस्थान की टीम हो, चाहे वो हरियाणा की टीम हो, चाहे वो पंजाब की टीम हो, और person should be of same locality. Same locality के ना मिले तो किसी और लोकेलिटी के रख सकते हैं, आपकी लोकेलिटी के होने चाहिए, आपकी लोकेलिटी नहीं तो आपकी बाजू वाली लोकेलिटी के होने चाहिए। और they should be unprejudiced, unbiased और इंडिपेंडेंट विटनेस। नहीं, ये नहीं कि उनकी टीम का मेंबर है वो विटनेस बन के बैठ जाएगा या उनके साथ कोई ऑफिशियल है वो विटनेस बन के, वो नहीं माना जाएगा, वो इंडिपेंडेंट विटनेस ही, वो ट्यूटेड विटनेस हो जाएगा। सो सेकेंडली, जब आपकी कोई मशीन या कोई रिकॉर्ड सील होता है तो उसकी प्रॉपर लिस्ट बनवाएं। उसकी लिस्ट कानून के हिसाब से आपको एक कॉपी मिलनी चाहिए और वो लिस्ट और सीजर का डॉक्यूमेंट्स 24 our में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास पेश होने चाहिए। सो ये एक्ट में लिखा हुआ है। और अप्रोप्रिएट अथॉरिटी या सिविल सर्जन अपने आप से आपकी मशीन सील नहीं कर सकता। हाँ, वो इंस्पेक्ट कर सकता है, आपको शो का नोटिस जारी कर सकता है। आ, बहुत से मैंने डॉक्टर देखे हैं तो जिनको शो का नोटिस भी जारी नहीं होता, उनकी मशीन डायरेक्टली सील हो जाती है। तो बाद में कोर्ट ऑफ लॉ में या स्टेट अप्रोप्रिएट अथॉरिटी में जाके उनको बेनिफिट इस पे मिलता है कि आपको शो का नोटिस नहीं हुआ, आपको अपनी पोजीशन एक्सप्लेन करने का मौका ही नहीं मिला। सो, आप जब जहाँ तक हो सके अपना एक्ट पढ़िए और एक्ट के अनुसार एक्ट की नॉलेज रखिए। और हाँ, एक आरटीआई ज़रूर मांगते रहा कीजिए कि मंथली मीटिंग में क्या हुआ, उसकी आरटीआई मांग ली, डरा मत कीजिए। हर चौथे छः में छठे महीने आप आरटीआई मांगिए अप्रोप्रिएट अथॉरिटी से। अप्रोप्रिएट अथॉरिटी की मीटिंग कब हुई, एडवाइजरी डिस्ट्रिक्ट एडवाइजरी कमेटी की मीटिंग क्या हुई, क्या क्या हुआ, उसमें आपको पता चलता रहेगा कि क्या चल रहा है और क्या हुआ, किसको परमिशन दी, किस बेस पे परमिशन दी, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो उससे ये भी अलर्ट रहते हैं अप्रोप्रिएट अथॉरिटीज़, आपके लोकल ऑफिस वाले भी अलर्ट रहते हैं कि ये बंदा निगाह रखता है तो इससे बच के रहो, तो उसको ज़्यादा तंग नहीं करते।
सो वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए तो इस वजह से मैंने छोटा सा वीडियो बनाया बिकॉज़ मेरे को रिक्वेस्ट आई थी हमारे सेक्रेटरी साहब अनकवीर डॉक्टर अनकवीर से कि बहुत से फ़ोन कॉल्स मेरे को भी आते रहते हैं। तो being state PCPNDT coordinator तो उन्होंने मेरे को रिक्वेस्ट की कि छोटा सा वीडियो बना के आपको डाल दूँ। तो अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं या कोई सुजेशंस हैं प्लीज़ do send me और I will be happy to help और I will be happy to take help from you also. Thank you.